Hello and welcome to real quick analysis channel. तो चलिए आज एक और नए टॉपिक पर हम करते हैं अपना रियल एनालिसिस।
आजकल बहुत चर्चा हो रही है कि फ्रांस आंखें फाड़ता रह गया और ऑस्ट्रेलियन पनडुब्बियों का मेगा ऑर्डर अमेरिका उड़ाकर ले गया। जबकि फ्रांस को बुरा लगना स्वाभाविक है, लेकिन यदि इस पूरे घटनाक्रम से चाइनीज ड्रैगन के दांत तोड़ने में मदद मिलती है तो फ्रांस को भी खुश होना चाहिए, क्योंकि लंबी छलांग लगाने के लिए दो कदम पीछे भी हटना पड़ता है। और जहां तक भारत का सवाल है तो हमारी तो पांचों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में है। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई साहब ऐसा क्या हो गया? तो दोस्तों, पहला जवाब तो यह है कि जब आप युद्ध में जाते हैं तो आपको तलाश होती है ताकतवर साथियों की। इसलिए यदि ऑस्ट्रेलिया के हाथ मजबूत हो रहे हैं तो यह तो हमारे लिए खुशी की बात ही है। साथ ही यदि चीन हिंद प्रशांत महासागर में थपेड़े खाएगा तो हो सकता है कि भारतीय सीमा पर चीखने चिल्लाने का उसे मौका ही ना मिले। पाकिस्तान में भारत को और अफगानिस्तान में अमेरिका को उलझा करके ही तो चीन ने दुनिया रौंदने का लाइसेंस प्राप्त किया था। तो अब चीन को जब उसी की कड़वी दवाई खिलाई जा रही है तो हमें बैठे-बैठे तमाशा देखना चाहिए। सोने पर सुहागा वाली बात यह भी है कि इस खतरनाक खेल में बड़े-बड़े खिलाड़ी शामिल हैं। पाकिस्तान जैसे प्यादों की कोई रत्ती भर भी भूमिका नहीं है इस खेल में। वो कहते हैं ना कि आदमी तब बड़ा बनता है जब बड़े लोग उसका इंतजार करते हैं। इसलिए भारत की हैसियत बढ़ रही है और आपको तो खुश होना चाहिए भाई जी। इसी बैकग्राउंड में अब आप सुनिए अपने दूसरे सवाल का जबरदस्त, जी हाँ जबरदस्त जवाब। फ्रांस को पछाड़ते हुए Indian Stock Market बन गया है दुनिया का छठवां सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट। कोरोना की काली अंधियारी रात में सब कुछ लुट गया, बर्बाद हो गया जब ऐसा कहा जा रहा था, उसी दौरान Indian Stock Market ने दिया है अपने इतिहास का सबसे शानदार प्रदर्शन। और यह तो ट्रेलर है भाई साहब, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। अभी तो विदेशों से आने वाली डॉलर की नदियां भारत आने का रास्ता खोज रही हैं। डॉलर की बाढ़ आना तो अभी बाकी है। उधर चीन में वैसे भी अंधेर नगरी चौपट राजा का नाटक चल रहा है। चीन के राजा को फुर्सत कहाँ है अब? वह तो यह तय कर रहे हैं कि बच्चे कितने घंटों तक कौन सा वीडियो गेम खेलें। और तो और जिस तरह करेला नीम चढ़ता है, वैसे ही चीन के राजा ने अपनी कंपनियों का ही गला घोटना अब चालू कर दिया है। जो बड़े-बड़े विदेशी पेंशन फंड अमीर बनने का सपना लेकर चीन में घुसे थे, वह अब कंगाल बनकर चीन से बाहर निकलने का रास्ता खोज रहे हैं। अब उन्हें समझ आ रहा है कि लोकतंत्र का असली महत्व क्या होता है।
अब आप कहेंगे कि भाई स्टॉक मार्केट की साइज बढ़ गई तो उससे हमें क्या? तो दोस्तों, अपने सर पर हाथ धरने के पहले जरा आप याद करें, इसी साल अप्रैल महीने की बात है जब कोरोना की दूसरी लहर आग उगल रही थी। तब हमने सब काम छोड़कर ETF पर एक के बाद एक दबाकर वीडियोस बनाए थे। तब आप में से बहुत ही कम दर्शकों ने वह ETF के वीडियोस देखे, बोले तो हमें जमकर नुकसान हुआ था। तब चलो आपने हमारे ETF के वीडियोस नहीं देखे, कोई बात नहीं, लेकिन आज आप यह रिपोर्ट आंखें खोलकर जरूर देख लीजिए। लाइन से हर ETF ने महज पाँच छह महीनों में क्या तोड़फोड़ रिटर्न दिया है। अरे जनाब, आप एवरेज रिटर्न देखिए सभी ETF का, तेल नहीं तेल की धार देखिए अब आप। तब हर वीडियो में हमने हाथ जोड़ जोड़ कर विनती करी थी कि भाई जी सही लाइन में लग जाओ, नहीं तो आपके हक का मुनाफा कोई पप्पू पुजारी उड़ा कर ले जाएगा। तब ETF में निवेश करने के बजाय लोगों ने उल्टा हमें ही गालियां दी, आपको कुछ आता जाता नहीं है, नए नए हो, पुराने टॉपिक पर फोकस करो, घर में बैठकर खाना बनाओ, ऐसे ही कमेंट आते थे तब। लेकिन तब जिन जिन दर्शकों ने ETF में पैसा लगाया वह आज करारे करारे नोट गिन रहे हैं, क्योंकि भारत के फ्रांस से आगे निकलने का उन्हें सीधा सीधा डायरेक्ट एंड फास्ट मुनाफा हुआ है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा दोस्तों, सुन लीजिए कान खोलकर, बिल्कुल पिक्चर अभी भी बाकी है, यह खेल अभी भी खलास नहीं हुआ है। आगामी दिनों में आने वाली हर गिरावट मौका ही मौका है। आप इन्हीं मौकों को भुना पाए, इसलिए हमने बनाया है आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स। महज एक हजार रुपए में आप इस कोर्स में शामिल हो सकते हैं और फिर ETF और स्टॉक्स में निवेश करना आपके बाएं हाथ का खेलना बन जाए तो आप कहना हमसे। आपने तब हमारे ETF के वीडियोस नहीं देखे, चलो कोई बात नहीं, लेकिन अभी तुरंत लगे हाथों आप आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। अब यदि ताला मटोली की तो लक्ष्मी जी बुरा मान जाएंगी बिल्कुल।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको आज का टॉपिक और हमारा वीडियो दोनों पसंद आया हो। और यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को शेयर भी कीजिए और अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। Thanks for watching this video friends.